कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब सेफ होगे और आज हम 20 मिनेटी वीजन सीरीज के अंदर करने वाले हैं सम बेसिक कंसेप्स ऑफ केमेस्ट्री यह थोड़ा बड़ा चैप्टर है इसलिए मेभी इस चैप्टर को थोड़ा और चैप्टरों से ज्यादा टाइम लग सकता है मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इस चैप्टर को मैं जल्दी-जल्दी कंप्लीट कर सकूंँ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको छोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि थर्डी ऑक्टूबर को आपका एक सेशन याग अनकैडमी के अंदर जहां पे है तो दस बजे से लेकर 12 पीम तक है अपनी डेट्स अपने कैलेंडर मांक कर लो आप 30 ऑक्टूबर को अनकैडमी पे सेशन होने वाला है जहां पर आगर आप अपनी नीट यूजी की प्रपरेशन को एक्सल करना चाहते हो तो इससे बड़ा मौका आपके लिए नहीं है इतनी भी क्लासिस होंगी लाइव इंट्रेक्टिव क्लासिस होंगी अगर आपको एक लास मिल्स करते हो तो वह क्लास रिकॉर्डड हो जाएगी तो आप उसको बाद में भी देख सकते हो इन सभी बैचिस में डॉने के लिए आपको अनकैडमी का प्लस है फिर आइकानिक इंग्लिश वर्ट कोड लगाओ और आपको 10% आफ मिल जाएगा इन सभी के लिंग जो डिस्क्रिप्शन में आप इन सभी बैचिस में जो रोज और अपनी नीट यूजी प्रिपरेशन को यह तो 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 आप त्यारी कर रहे हो सब उसक दूसरा क्लाज़ इंग्येशन को इस दावें बात करेंगे और सबसे पहला हूँ फिजीकल ब्रपरिंटिस की बात करेंगे जो किसील क्लासीफिकेशन आता है किया मैने कुछ बहुत इम्टेंज बगी नोट से वह हैं रिटेन और बहुत मैंस से बनाए गए तो इसलीए पन पर इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो फिजिकल प्रॉपर्टी जो कि हम देख सके अपनी आखों से विदाउट चेंजिंग दॉपर्टीशन और उसकी आइटिटी किसी भी एक अगर हमारे बास हम सब्सक्राइब करें उसके बिना इडेंटिटी चें बहुत बड़े एक्सपरिमेंट करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी जैसे अगर मैं एक्जांपल की बात करूं तो कलर और और ओडर हो तो स्मेल और कलर ऐसी फिजिकल प्रॉपर्टीज है जो कि हम किसी भी सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर समेल कर सकते हैं बिना उसकी आ बता लगानी है हीट ऑफ कंबस्शन हम उसको हीट कर रहे हैं तो यह सब जितनी प्रॉपर्टीज है वो सब कैमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर आता है ना पर यह जो नॉर्मल डेफिनिशन है इतना कुछ पूछता नहीं है बहुत जन्रल चीज है सो में जो पूछेगा वह पूछ नहीं हो मैं आपको आगे बता दूँगा अब बात करते एक्सप्रेसिंग अफ फिजिकल कॉएंटिटी जिसमें दो चीज़ होती है एक नुमेरिकल वैल्यू होती है एक यूनिट होती है किसी अगर आप एक प्रॉपर्टी या फिर किसी यूनिट को देखते हो जैस यह मैंने table बहुत सुनर सी बना रखे आप लोग के लिए आपे सबसे पहला हो गया length इसका symbol हो गया L देख सकते हो फिर हो गया name of the unit, meter, length को meter में आपते हैं इसका symbol हो गया M, ऐसे ही mass का M, kilogram, kg, time का T, second, second हो गया और thermodynamic temperature, temperature को हम T से रेनोट करते हैं और उसका unit होता है, वो होता है current, amount of substance, luminous intensity जो कि आपके लिए एक नया time है, यह सातों चीज़ा आती है, बस अगर आपको current और यह सब तो normal सी बात है, आपके यह दो यह दोनों चीज़ समझ जाओगे, बट last जो बात है, luminous intensity, इसमें क्या होता है, इसको IV से देनोट करते हैं और इसकी जो SI unit होती है, वो होत आप चलते हैं, अगले topic पे, some conversions, यह कुछ general conversions है, आप इनको देख सकते हो, पहले हम थोड़ा color change कर लें, हाँ, I am strong को मैं 10 to the power minus 10 meter भी लिख सकता हूँ, nanometer को 10 to the power minus 9 meter लिखूँगा, picometer को 10 to the power minus 12 meter लिखूँगा, तो यह कुछ ऐसी conversions है, आप मैंने दे रखी है, इनको आपको सब्सक्राइब कर लेना, अब हम चलते हैं, में में law of chemical combinations पर, सबसे पहला जो है, वो है law of conservation of mass, यह law क्या कहता है, हम से, according to law of conservation of mass, in all physical and chemical changes, total mass of the system remains constant, जो total mass system का है, वो constant रहेगा, मतलब reactant का माज और product का माज बिलकुल constant रहेगा, मतलब सेम रहेगा, देखो, total mass of the reactant is equal to total mass of the product, सही बात है, जितना आपका जो reactant आपका आपने यूज किया है, उतना ही आपका product बनेगा, उससे ज्यादा product नहीं बन जाए, अगर आपने 18 gram reactant यूज किया है, तो आपको सिर्फ 18 gram ही product मिलेगा, तो यह इसका कहने का मतलब है, अब चलते हैं कुछ key notes पर, nuclear reactions are exception of law of conservation of mass, अग यहां पर mass ही नहीं, energy भी conserve रहती है, according to the modern view, the law of conservation of mass is not always valid, यह हमेशा valid नहीं है, यह बहुत important points जो कि key note में आते हैं, the law holds good only in case of such chemical reaction, there is no evolution of heat or light, जहां पर जो type की reactions, जहां पर light और heat का evolve नहीं हो रहा है, है ना, जहां पर light और heat product में नहीं बन नहीं है, सिर्फ law of conservation of mass उनी reactions पर ल heat product के form में निकर लाई है, उनमें law of conservation of mass नहीं लगेगा, अब चलते हम law of definite proportion पर, so law of definite proportion कहता है, chemical compound always contains same elements combined together in same proportion of mass, that is, chemical compound has a fixed composition and it does not depend on the method of its preparation or the source from which it has been obtained, मतला अगर एक पानी ले लो, तो पानी आप चाहाँ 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 18 grammy रहेगा, है ना, h2o, two ratio one में ही वो proportion रहेगा, चाहाँ कुछ भी कर लो आप, तो इसका मतलब यह है, चो कोई भी इसका कोई source पर डिपेंड नहीं करेगा, कहीं से भी source लगाओ, आपका जो, आपका जो proportion of mass है, वो सेम रहेगा, 18 grammy, यह एक example था, अब चलते हम law of multiple proportion पर, if two elements can combine to form more than one compound, then masses of one element that combined with a fixed mass of other element are in the ratio of small whole numbers, यह कुछ ऐसी definitions है, जो कि directly आपके MCQ बेस में आ सकते हैं, और पूचेगा कि कौन सी law का definition है, इसका example के बात करते है, carbon can combine with oxygen to form more than one compound, carbon oxygen के साथ, carbon monoxide मतलब CO भी बनाएगा, और carbon dioxide मतलब CO2 भी बनाएगा, और carbon dioxide मतलब CO2 भी बनाएगा, ratio of masses of O that combines with fig mass of C 16 ratio 32 और 1 ratio 2, आप देख रहे हो कि C 1 ratio में ही है, जबकि oxygen पहले 1 ratio के carbon monoxide में और दूसरा CO2 के अंदर वो 32 gram है, और जबकि CO के अंदर वो 16 gram है, तो यह पर oxygen 1 एक में 1 है और एक में 2 है, तो यह जो whole number ratio आ रहा है, एक ही element के साथ, मतलब 2 elements सेम है और वो दोनों scores में 2 अलग अलग ratio बना रहे है, तो जहां पर यह आ जाए तो मतलब law of multiple proportion, ठीक है, अब जो law of reciprocal proportion है, इस पर हम ज्यादा बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि यह आपके पूरे अच्छे इस लेबस पर नहीं है, इसकी definition अगर आप चाहो तो पर सकते हो, बट इसका को यूज तो इसलिए मैं इसको बिल्कुल skip करने वाला हूँ, अब हम चलते हैं, गेल उसक law पे, जो की बहुत important law है, so, he observed that when gases combine और are produced in a chemical reaction, they do so in a simple ratio by volume, provided all gases are at same temperature and pressure, यह definition तो इतनी मैंने रड ली थी, कि इतनी जादा important definition है, ठीक है, मतलब यह volumes related है, यहाँ पे एक mole का मतलब 22.4 liters होता है गेल उसक बस यह कहना चाहरे थे, वो मोल्स को volume के टर्मस में express करना चाहरे थे, इसलिए उन्होंने अपनी यह लाओ दी, आगया हम इसके बारे में और अच्छे समझेंगे, जैसे यहाँ पे एक एक एक्जामपल रखा है, जैसे दो hydrogen oxygen के साथ react कर रहे हैं और वो water बना रहे है, ठीक है, तो अब देखो आप, 100 ml hydrogen, 50 ml oxygen के साथ 100 ml water बना रहा है, मतलब two volume, देख रहे हो, two most दे रखा है, तो यहाँ पे नोंने volume लिखा है, इसको, यहाँ लिखा है, तो नोंने one, one mole को one volume consider किया है, यह two mole water को नोंने 2 volume consider किया है, मतलब यह moles को सिर्फ volume के तरफ में concept consider कर रह है, बहुत important, यह आपको और अच्छे समझ में आएगी, अवोगेटो law that equal volumes of gases at the same temperature and pressure should contain equal number of molecules, equal volumes की बात के रहे हैं, अगर हम gas की, तो उनमें equal number of molecules present होंगे, अगर हम एक same temperature of pressure की बात करेंगे, जैसे example, यह जतनी भी जो laws हैं, आपको examples ही समझ में आएंगी, symbol definition पढ़ के आपको नहीं समझ में आएंगी, मैं आपको examples भी दे रहा हूं साथ में, 22.4 liter of every gas at STP, standard temperature pressure, STP क्या होता है, standard temperature pressure, जिसमें, जो temperature हम लेते हैं, 273 Kelvin और जो pressure लेते हैं 180, पूछ सकता है, STP पे temperature and pressure कितना होता है, STP पे temperature, 273 Kelvin होता है, और pressure होता है 180, contains equal number of molecules which equals to 6.022 into 20 power 23, this is Avogadro's number, मतलब 22.4 liter of every gas, मतलब 1 mol, 1 mol of every gas में, आपको 6.022 into 10 to the power 23 molecules देखने को मिलेंगे, ठीक है, इसको भी आपको एक table के फॉर्म में बताऊंगा, आपको और अच्छे समुन में आ जाएगा, ठीक है, बच यादर आपको 1 mol के अंदर, मतलब 22.4 liter, अगर volume की बात करूं, and 1 mol is equals to 6.022 into 10 to the power 23 molecules, मतलब evo hydro number, अब बात करते हैं, atomic mass unit, चोकि AMU बोलते हैं, it is defined as the exactly 112th of the mass of the carbon 12 atom, चो carbon 12 atom का mass है, उसको 1 by 12th गुना, को हम बोलते हैं, atomic mass unit, इसको AMU से represent करेंगे, AMU मतलब अलिकर मुस्लिम नहीं है, इसका मतलब atomic mass unit है, आज की डेट में, आज के दौरे में, हम AMU को U से represent करते हैं, मतलब unified mass, लिखा भी हुआ है, मैंने U से हम unified mass को represent करते हैं, simpler वही बात है, 1 by 12th करोगे, अगर आप carbon 12 atom का तो आपका यह निकल कहा जाता है, 1.67 into 20 power minus 24 grams, तो यह ज्यादा important नहीं है, बस आपसे main पूछ सकता है, AMU की definition क्या है, जो कि मैं आपको अल्लिदी बता दिया, 7 into 20 power minus 24 gram होते हैं, तो यह मैंने आपको अल्लिदी बता दिया, unified mass बोलते हैं, अब average atomic mass, जो कि बहुत important है, इसमें क्या होता है, बहुत सरे आपको elements कि आपे percentage देगा है, एक यह element की isotopes की percentage देगा, तो आपको क्या करना है, उन isotopes की percentage को उनके mass दिप्लाइब करके add करके upon 100 कर दे कि आप atomic mass, atomic number और mass दे रखा है, तो आपको क्या करोगे, 19% को उसके mass से multiply करके, 2-3 isotopes दे रख्योंगे, तो आप सब को ऐसे करके देखोगे, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, A1 यहाँ पर हमने atomic mass लिया है, और X1 हमने percentage लिया है, मतलब isotope की percentage, तो हम पहले उसके mass को को उसकी percentage से multiply करेंगे, फिर दूसरा isotope के mass को उसकी percentage से multiply करेंगे, और फिर तीसरा isotope के mass को हम उसके percentage से multiply करेंगे, जितने भी isotope रख्योंगे, उसमें यह सब करना, और finally, divide कर देना 100 से आपको average atomic mass देखने को मिलेगा, जब आप questions practice करोगे, तो आपको यह formula directly महाँ लगता हो, लिखेगा, और आपको फिर मज़ा आएगा, और फिल आप लाइक कर दोगे, इस वीडियो को, molecular mass और formula mass हमें पता है कि molecular mass है, CH4 का molecular mass 16, H2O का molecular mass 18, तो भाई यह बस molecular mass मतलब किसी भी molecule का mass निकालोगे, तो molecular mass आ जाएगा, और formula mass हम बस आएनिक compound में denote करते हैं, जहां पे electrostatic forces से लोग connected होते हैं, जैसे example NACL दे रखा है न, NACL मतलब NACA का आप क्या रखोगे, mass 23 रखोगे, और CL क्या mass होता, 35.5 इन दोनों को add कर दोगे, तो आपको NACL का formula mass निकल के आएगा, तेक है, अब चलते है, मोल concept and molar mass, जो की बहुत important topic है, चैप्टर का, वन मोल आफ एटम्स में 6.022 22 22 23 atoms होते हैं, मैं आपको पहली बता चुका हूँ, अगर आप atoms लोगे, तो उसमें 6.022 22 22 23 atoms हो जाएंगे, अगर आप 1 molecule लोगे, तो वो आउसमें atoms के जाएंगे, molecules हो जागे, जैसे यहां पर देखो, 1 mole of molecules हो गया, तो यहां पर भी देखो, 6.022 22 23 molecules हो गया, तो बस, बहुत असान हो, मैंने बताया, आपको वन मोल में 22.4 लीटर भी हम ले सकते हैं, उसको STB के अंदर, तो बस यह बहुत असानी सी, असान वाली बात हैं, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, पस यह यहां रखो, 1 mole is equal to 22.4 लीटर, is equal to 6.022 22 23 23, वो चाहिए atoms हो सकता है, वो च 22.4 लीटर होता है, at HTP, HTP मतलब 273 Kelvin और 180 म, बस मेरी बात हो जहां से सुनते जाओ, number of moles के formula बच्पन से पढ़ते आ रहे हो, given mass upon molar mass, जो mass आपको question में दे रखा हो, और जो molecule का mass हो, उसको divide कर दो हो, ठीगा, मालो 16 gram of CH4 दे रखा है, तो 16 upon CH4 को क्या होता है, molecule मास अभी बताया into 100, मालो CH4 दे रखा है, है ना, इसमें हमें carbon का mass percent निकालना है, तो carbon का मास क्या दे रखा, mass of the element in the compound, CH4 में carbon का mass क्या है, 12, तो 12 upon mass of the compound, 16 into 100, 4, 3 to 12, 4, 4 to 16, 2 to the 4, 50, 25, 25 into 3 करोगे, तो 75% आ गया, तो carbon 75% present है, CH4 के अंतर, तो हम ऐसे mass percent निकालते हैं, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, अब हम बात करने वाले chemical formula, empirical formula बहुत एक important topic है, मैंने question के form में आपको समझा रखा है, सबसे पहले हम उसकी definition पढ़ लेते हैं, it represents the simplest whole number ratio of various atoms present in the compound, empirical formula of benzene, C6S6, हम benzene को कहते हैं CH, देख रहे हो, अग आपको एक question की form में, पूरा सको process को समझा दूँ, जहां से directly question आता है, एक question दे रखा है, a compound of iron and oxygen is analyzed and found to contain 69.94% iron and 30.06% oxygen, एक compound को हमने analyze किया है, iron and oxygen के, वो compound क्या है, उसका हमें formula बताना है empirical, इसमें 69.94% आपको iron present और 30.06% आपकी oxygen present है, तब आपको इसका empirical formula बताना है, compound का, इसमें directly table मनती है, और ये table आपको मन में बसा लेनी है, इसके main key points, कोई भी अगर, कोई भी, कितने भी elements का, अगर compound आएगा, आप निकाल लोगे इसमें, 3, 4, 5, 6 है ना, निकाल लोगे आप, म आपको name लिखना है, जो element का, जो question में given हो, जैसे FU और O दे रखा है, तो मने iron और O का लिख दिया, percent given, percent देख सरक तो 69.94% given है, तो मैंने आपके 69.94% लिख लिए, oxygen की कित्ती के मैंने 30.06, तो मैंने 30.06 लिख लिख लिए, इसके बाद मुझे mass लिखना है, iron का mass 56 होता है, ब 55, 56 से divide करोगे, तो 1.252 आ गया, ऐसी आप 30 को divide करो कि 16 से 1.879 आ गया, अब number of moles में जो सबसे smallest unit हो, मतला 1.252 देखो, सबसे सबसे छोड़ा number है, तो आपको दोनो number को से divide कर देना, मतला 1.252 को 1.252 से divide करोगे, तो 1 आ गया, similarly आपको 1.879 को भी 1.252 से divide करना है, तो 1.5 आ ग आने के लिए क्या करते हो, आप multiply कर दो किसी भी एक number से, तो 1 को मैंने 2 से divide कर दिया, तो 2 आ गया, और 1.5 को 2 से divide कर दिया, तो 3 आ गया, तो बहुत असान है, आपको F1 को 2 से multiply कर देना, और O को 3 से multiply कर देना, आपका empirical formula आ जाता है, जैसे F2O3 आ गया, तो ऐसे निकालना है, empirical formula, यह notes हैं, उनको दुबारा revise करना, मेरी वीडियो को आप थोड़े कम speed पर देख सकते हो, तो आपको समझ में आ जाएगा, अगर कोई पूछे, molecular formula कैसे निकाला जाता है, तो molecular formula आपको पता क्या करना है, molecular formula जीको इस टो empirical formula को आपको N से multiply कर देना है, जैसे F2O3 आया ना, empirical formula उसको N से multiply करते तो molecular formula आ जाता है, आपके मन में आएगा कि अंकिया है, या के हमारे पास molecular formula Miles upon empirical formula Mouse और molecular formula मास आपको एक question में given होगा, तो आपको क्या करना है, molecules from में है को वें होगा, आपको इसको इवाले करना है, empirical formula तो मास अब कैसे निकालोगे पहले आपको एंपर इकर निकालना पड़ेगा जो कि अमने निकाल दिया पर फी टूओ त्री इसका मास निकालोगे मतलब तू को आप 56 से मडिप्लाय करोगे और ठीको आप आपको एंपरिकल फॉर्म निकल के आजएगा मेरी बात आपको थोड़ी तेज लग रही होगे क्या पहली बड़ पढ़े चैप्टर को अगर आप बहुत देरे दीर समझे होगे आपको बिल्कुल सब समझ में आने वाला और नोट्स तो में प्रवाइट कराई रहा हूं ना मैं चाहूंगा कि आप लोग खुदी पढ़ें इस रिलेशन को मैं बिल्कुल नी समझाओंगा बहुत असान है देखो मोलर मास को अगर आप एस इस को दिवाइड करोगे मोल का फॉर्मला मेरे जितने भी उपर फॉर्प्र बतायाएं ना उसका ऐक सब्सक्राइब आपको पहले कोई रियाक्शन दे देंगे मैं रियाक्शन देंगे आपको रियाक्शन खुद निकालनी पड़ेगी जैसे आपको रियाक्शन दे रखा है उसके फॉर्म में समझते सब्सक्राइब करनी है उसके बाद हमें पहले बैलेंसिंग करनी है सबसे पहले यह बहुत ही हाड कोशन लिया है मैंने पर इससे बहुत आ सकते हैं कोई भी रियक्शन पहले आपको देखना की प्रेक्शन क्या आचा बिसे यह को मैं छिव्ट करना है तो ब्लक्राइब यह इस वाली वीडियो में इंक्लूड किया अगर आप चाहते हो आग्गा आपको balancing आजी तो बहुत अच्छा है पर अगर आप चाहते हो मैं आपको balancing के लिए अलग video बना दू तो आप उसको recommend कर सकते हो comment box में मैंने balance कर दिया इसको यह रहा देख है इसके बाद क्या करना है molar ratio और initial moles molar ratio मतलब जो हमने balance किया हम पहले वो लिख देंगे सब का सब क्या आगे 3261 हमने balancing जो हमने खुद balance किया अभी वो यह वो नहीं है जो अभी question में दे रखा है यह हमने खुद जो balance किया molar ratio में वो लिखना है initial moles में लेखना है जो question में गेव हैं तो हमने question वाला same tip दिया यहाँ पर एने 3PO4 हमें 0.2 moles दे रखा है तो हमने यहाँ पर 0.2 moles लिख गए initial moles पर अब क्या करना है अब हमें initial moles को divide कर देना है molar ratio से 0.5 को 3 से divide कर दिया 0.2 को इसको से divide कर दिया इसको से divide कर दिया क्या आया 0.16 और 0.1 अब आपको इन में compare करना है कि कौन सा छोटा माउंट है 0.1 ज्याज़ा चोटा है 0.16 है सो हमारा यह limiting reagent हो गया ठीक है मतला हमारा एने 3PO4 is a limiting reagent तो पहला question तो यह आएगा जो कि आप अनाम से निकाल लोगे अब आपको जितनी भी कैलकुल अभी अभी यहां से आगे यूनिट्री मेठड लगेगा तो जितना भी यूनिट्री मेठड लगेगा वह limiting reagent के लगें मतलब अगर दो मौल एने 3PO4 से आपको एक मौल बी ए3PO4 यह ट्वाइस मिल यह तो भी निकालना उसके बाड यूनिट्री मेठर निकालके लगा के आपको कर देना है जो लैमिटिंग यह रिस्पेक्ट में आप यह सम्क्तर सकते दिदीग्र नहीं लगा सकते बड़ जोविंटिंग लिदेंट है आप इसके डिस्पेक्ट में लिमिटेंग रिजंट निकाल कि अपना फाइनल आंसर निकाल सकते हों कि प्रॉडप्ट कितना बन रहा है फो यह लिमटेंगे जञेंट का of moles of a upon number of moles of solution मतलब माल लो a plus b react कर रहे हैं और कुछ cv वगयरा बना रहे हैं तो number of moles of a a हो गया number of moles of b यह हो गया तो अगर हमें मोल फ्रेक्शन of a निकालना है तो हम number of moles of a को डिवाइड कर देंगे total number of moles से इन दोनों को एड़ कर दो के total number of moles आ जाएगा तो similarly मैंने यहां पर वो लिख रखा है तो जैसी अगर आपको मोल फ्रेक्शन भी निकालना हो तो number of moles of b तो number of moles of of b upon number of a moles of a plus number of moles of b ऐसा आ जाएगा तो जो भी आपको जिसका से देनोट करते हैं स्मॉल एम से मॉलायलेटी को डिपेंड डिनोट करते हैं तो इसमें कन्फ्यूज मत हो जाना जहां मुलायलेटी मतलब capital M number of moles of solute upon volume of solution number of moles of solute निकाला हमने उसको डिवाइड कर दिया volume of solution in liters आपको हमेशा question में मिली लीटर लेगा पर आपको क्या करना है उसको ठाउजन से डिवाइड करके लीटर में convert कर लेना है ठीक है माल लो आपको जो रखा है 16 gram of ch4 और बोला है यह कोई 100 ml में आपने डिसको आपने रियाट करवाया और 100 ml मतलब कर आपके सब्सक्राइब करोगे 100 ml है तो हमें लीटर में चाहिए भाई वॉल्यूम तो आपको थाउजन से डिवाइड कर दोगे करोगे वन वन हो जाएगा यह से कट जाएगा तो आपके बास यहां पर मोलारेटी निकल गया एगी ठीक है दूसरी बात मोलारेटी जो होती वो को बहुत इंपर्टन चीज है कि अगर पार्टिकुलर सॉलूशन में आपको दे रखा है कि पहले वालिम वीवन दे रखा है मुलारेटी एम दे रखा है उसको डायलीट किया गया है और वॉल्यूम वी तौ तक डायलीट कर दिया है और फाइनल जो मुलारेटी निकल लिए वह एंटू निकल लए जो इसका फॉर्म आपको यह निकालना होगा तो फॉर्मले में पूट करोगे सारी वैल्यूज आपको बहुत असानी से कॉश्चन आपका निकल लाएगा लाश्ट की दो टम से हम चलते हैं मुलारेटी एम नमबर आप मोल्स ऑपन मास ऑफ सॉल्वेंट मोलारेटी में आपको याद है डिवा ऑफ पानी है वो सॉल्वेंट निकाल लेके लिए नमर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्वेंट मतलब शुगर डिवाइड़ वाइड़ मास ऑफ पानी जी घ्राम में नहीं केजी ऐसी मोलारेटी में वॉल्यूम ली लीटर में में लीटर में तो यह दून चीज याद रखनी है आपको बहुत आपसे कम पूछे जाती normality और formality आपसे बहुत कम पूछे जाती तो यह बहुत important भी नहीं है पर जब भी उपको बता हूँ Normality का formula होता है number of gram equivalent upon volume in liters अब what is volume in liters को समझ में आया क्या होता है प्छेट आफको यह नहीं बता कि number of gram equivalent क्या होता है number of gram equivalent का formula है given mass upon molar mass upon n factor को यह क्या है देखो given mass upon molar mass तो number of moles का formula है normal so अगर आप molar mass की जगे molar mass upon n factor use करोगे तो आपका number of gram equivalent आएगा अब आप पूछोगे भई n factor क्या होता है तो normality आपको थोड़ों कर सकता है n factor देखो क्या होता है after dissociation कितना चेंज आ रहा है के टाइन पे cacl2 का इंफेक्टर बताओ जब आप cacl2 को dissociate करोगे तो आपके पर टू प्लस चार्ज आएगा तो इसके एंफेक्टर टू हो गया एने अगर मैं आपको जब पानी में डालते हैं तो होते हैं तो कितने हैं इसका इंफेक्टर हो गया बेस की बात करूं तो और इसको दुबारा पढ़ लेना को समझ में आ जाएगा लास्ट टॉपिक सब्सक्राइब करने का तो इसी बात पर लाइक कर दो गया आप और चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाई मेरे इस्टाग्राम को लिंक है वो डिस्क्रेप्शन में है वंश्ट एंडर को पाया पर मैंने पूरी कोशिश करिए आपको इस चैप्टर करी वीजन जल्दी से जल् इस अब कर दो गया और चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाई मेरे इस्टाग्राम को लिंक है वो डिस्क्रेप्शन में वंश्ट ऑफिसिल इसको जाकर फॉलो कर लो और इस जो पीडिया फेस का लिंक है वो डिस्क्रेप्शन में डाला का मरें वेफसाइट के अंदर www.eng यह वर्ड. इन इस वेस्ट पाई पीदिव डॉनलोड कर लो विज अगर सैट गैस थैंक यह वर वाचिन इस वीडियो एवग अगर अगरा पो तेज लगाव बीज़ा आप इस वीडियो को सवड़ा यूट्यू प्र आप इस वीडियो को सोड़ा यूट्व प्रॉप्शिन जब तक लिए स्टेब्लाइज गुडबाई बाबाई